हेलो गाइस तो 25 नवंबर 2024 को स्कूल जाना है या नहीं, इसी के रिगार्डिंग का आज का वीडियो है। तो जैसे कि पहले मैंने कल एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि फाइनल जो डिसीजन आएगा वो कोर्ट का आएगा, ये हो चुका था। लेकिन अब डिपार्टमेंट ने एक सर्कुलर जारी किया है जिसमें जितनी भी कंफ्यूजन थी उसको क्लियर कर दिया है। क्या है सर्कुलर, उसको हम समझते हैं। सर्कुलर में ये कहा गया है कि जो ये पोल्यूशन है, हालांकि हम लोगों को लग रहा है या ऐसे दिखने में आ रहा है कि पोल्यूशन धीरे धीरे कम होता जा रहा है, पोल्यूशन साफ होता जा रहा है, आप देखेंगे कि धूप भी अच्छी निकल रही है और मौसम भी साफ नज़र आ रहा है, लेकिन फिर भी डिपार्टमेंट ने एक सर्कुलर जारी किया है जिसमें ये कहा गया है कि जो फाइनल डिसीजन है, जो फाइनल मतलब हम बताएंगे कि स्कूल जाना है या नहीं, वो कोर्ट के ऑर्डर के बाद में ही आएगा। डिपार्टमेंट ने एक सर्कुलर जारी किया है जिसमें उसने कोर्ट के ऑर्डर को टैग किया है और कहा है कि जो जो बातें यहाँ पर कही गई है उन्हीं बातों को स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाएगा, चाहे वो स्कूल खुलने से रिलेटेड हो या फिर वो स्टाफ से रिलेटेड हो। स्कूल स्टाफ में फिफ्टी परसेंट स्टाफ के लिए कहा गया है और जो क्योंकि पॉल्यूशन का लेवल फोर चल रहा है इस समय, तो उस समय जितनी भी रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाएगी उन सबको फॉलो किया जाएगा। तो डिपार्टमेंट ने ये कहा है कि हम कुछ अलग से इनिशिएट नहीं करेंगे जब तक कि हमें कुछ ऊपर से ऑर्डर नहीं मिलते हैं। तो डिपार्टमेंट ने क्या कहा, एक सर्कुलर लिख दिया कि इन चीज़ों को फॉलो किया जाएगा और नीचे जो हम ये कह दें कि जो कोर्ट का ऑर्डर है उसको उन्होंने टैग कर दिया। तो अब ये सीधी सीधी बात हो गई कि पहले तो डिपार्टमेंट ने सिर्फ वर्बली बोला था कि जो कोर्ट कह रहा है उसको कह दो, लेकिन अब डिपार्टमेंट ने एक सर्कुलर जारी कर दिया है। तो सर्कुलर जारी करना एक बहुत बड़ी बात होती है, रिटर्न में देना तो बहुत बड़ी बात होती है। तो अब अब तो ऐसा है कि 25 तारीख को हम बहुत बड़ी कंफ्यूजन जो है उसे दूर कर देते हैं कि 25 नवंबर को तो स्कूल बिल्कुल भी नहीं जाना है, अभी तक बिल्कुल यही है। अगर रात तक कुछ ऐसा, शाम तक कुछ ऐसा आ जाता है तो उसका वीडियो ज़रूर बना देंगे, लेकिन अभी तक तो यही है कि 25 नवंबर को स्कूल नहीं जाना है। हाँ, छब्बीस सत्ताईस और जैसे कि अगर लग रहा है कोर्ट के ऑर्डर के दौरान जो लग रहा है तो इसको हम ले सकते हैं तीस तारीख के दौरान, लेकिन क्योंकि पॉल्यूशन धीरे धीरे बहुत तेज़ी से कम होता जा रहा है तो डिपार्टमेंट इतना लेट नहीं करेगा। डिपार्टमेंट दो तीन दिनों में स्कूल खोलने की जल्दी करेगा, लेकिन देखते हैं। लेकिन ये बात आप रही है कि पच्चीस तारीख को मतलब कल तो बिल्कुल भी स्कूल नहीं जाना, कल तो सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस ही होंगी आप लोगों की, और उसके बाद जैसे ही कोई ऑर्डर आता है या कोई सर्कुलर आता है उसका वीडियो मैं आपको बना दूंगी। आप क्या चाहते हैं, ऑनलाइन क्लासेस हो या सर आपको स्कूल जाना है, कुछ भी हो इससे रिलेटेड आपके मन में ज़रूर मुझसे कमेंट करके पूछिएगा, मैं उसका वीडियो बना दूंगी। Thank you guys.